नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका KhabarDopahar में। गृह मंत्री अमित शाह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए भारतीय पुलिस सेवा के बहत्तरवें बैच के परीक्षा विधीन अधीक्षकों से संवाद किया है। संवाद में गृह मंत्री ने पुलिस को निष्क्रियता और अति सक्रियता से बचकर न्यायपूर्ण कार्य करने की सलाह दी है। वहीं गृह मंत्री ने कोरोना में जान गंवाने वाले पुलिस और स्वास्थ्य कर्मियों को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए डॉक्टर दिवस और चार्टर्ड अकाउंटेंट दिवस की शुभकामनाएं भी दी थी। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि किसी भी संगठन के लिए व्यवस्थित होना बेहद जरूरी है और कोई भी संगठन तभी सफलतापूर्वक चलता है जब उसको चलाने वाले व्यवस्था का हिस्सा बनकर इसको मजबूती देने के लिए काम करें। संगठन की व्यवस्था को सुधारने से संगठन खुद ही सुधरता है और बेहतर परिणाम भी देता है। केरल महिला आयोग की समस्या लगातार बढ़ती नजर आ रही है। इसके एक सदस्य की पीएचडी डिग्री को लेकर नया विवाद खड़ा हो गया है, जिसे कथित तौर पर फर्जी बताया जा रहा है और इसको लेकर कई शिकायतें भी की गई। कुछ दिन पहले ही आयोग अध्यक्ष एमसी जोसफिन को एक महिला से की गई कटु टिप्पणी के लिए इस्तीफा देना पड़ा था। आपको बता दें कि महिला ने अध्यक्ष एमसी जोसफिन से एक टीवी कार्यक्रम में मदद मांगी थी, क्योंकि उसका पति उससे ज्यादा दहेज देने की मांग कर रहा था। समाजवादी पार्टी अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने मीडिया को संबोधित करते हुए BJP पर निशाना साधा है। इस दौरान उन्होंने कहा कि BJP मुद्दों पर बहस करने से डरती है और BJP खेमे में जंग का माहौल है। BJP पर हमलावर होते हुए Akhilesh Yadav ने कहा कि BJP अपने वादों की समीक्षा कब करेगी। जनता 2022 में BJP को जवाब देने के लिए तैयार बैठी है। अगले विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के नेतृत्व में जनता की सरकार बनने जा रही है। भाजपा में जब समीक्षाएं हो रही हैं वो महज हवाबाजी है। वहीं मुख्तार अंसारी एम्बुलेंस मामले में यूपी एसटीएफ की टीम ने मुख्तार के ड्राइवर सलीम को गिरफ्तार कर लिया है। उसे मंगलवार देर रात लखनऊ के जानकीपुरम इलाके से गिरफ्तार किया गया। सलीम पर बाराबंकी पुलिस ने बीस हजार रुपए के इनाम की घोषणा भी कर रखी थी। ड्राइवर सलीम फर्जी एम्बुलेंस पंजीकरण मामले में आरोपी है। एसटीएफ के अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक विशाल विक्रम सिंह ने कहा है कि सलीम को एक मुखबिर की सूचना पर गिरफ्तार किया गया। उन्होंने बताया कि गिरफ्तारी के बाद सलीम ने कबूल किया कि वो 2000 से अंसारी के साथ है और उसके लिए लगातार काम कर रहा है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने समाजवादी पार्टी के मुखिया Akhilesh Yadav को फोन कर जन्मदिन की बधाई दी है। गुरुवार को सपा मुखिया Akhilesh Yadav का जन्मदिन था। इसी बीच मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav को फोन पर बात कर जन्मदिन की बधाई दी। इसके साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उनके जन्मदिन पर बधाई को लेकर एक ट्वीट भी किया है। उन्होंने ट्वीट किया है कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav जी को जन्मदिन की हार्दिक बधाई। प्रभु श्री राम से आपके उत्तम स्वास्थ्य और सुदीर्घ जीवन की कामना करता हूं।
जम्मू के इंटरनेशनल बॉर्डर पर अरनिया सेक्टर के पास एक बार फिर से ड्रोन देखा गया। बीएसएफ के जवानों ने ड्रोन पर फायरिंग की। फायरिंग होते ही ड्रोन कहीं गायब हो गया। ड्रोन दिखने की घटना सुबह पांच बजकर बीस मिनट की बताई जा रही है। आपको ये भी बता दें कि पिछले कुछ दिनों से जम्मू में संदिग्ध ड्रोन दिखने की लगभग नौ घटनाएं हो चुकी हैं। इसकी शुरुआत रविवार को हुई थी, जब जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर ड्रोन से विस्फोटक गिराए गए थे। वहीं सुबह करीब पांच बजकर बीस मिनट पर जम्मू के अरनिया सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास एक बार फिर ड्रोन देखा गया। ड्रोन ने सीमा पार नहीं की, ये पाकिस्तानी इलाके में ही रहा, लेकिन फिर भी कोई मौका न लेते हुए जवानों ने ड्रोन पर फायरिंग कर दी, जिसके बाद ड्रोन अचानक कहीं गायब हो गया। एक और जहां बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश में बारिश का मौसम है, वहीं दूसरी ओर दिल्ली एनसीआर में गर्मी अभी भी अपने चरम पर है। बिहार के कई हिस्सों में लगातार बारिश हो रही है, वहीं दिल्ली में गर्मी ने नब्बे साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया है और अभी भी लोगों को गर्मी से राहत मिलने वाली नहीं है। हालांकि इस बीच अच्छी खबर यह है कि भारत मौसम विज्ञान विभाग ने कहा है कि देश में दक्षिण पश्चिम मानसून जुलाई में सामान्य रहने की संभावना है। मौसम विभाग की माने तो जुलाई के पहले सप्ताह में अच्छी बारिश होने की उम्मीद नहीं है, लेकिन महीने के दूसरे सप्ताह के दूसरे हिस्से से इसके जोर पकड़ने की संभावना है। देश में जुलाई 2021 में मासिक बारिश कुल मिलाकर सामान्य रहने की संभावना है। कोरोना काल में दिल्ली के अभिभावकों को बड़ी राहत मिली है। कोरोना काल में आर्थिक तंगी झेल रहे अभिभावकों को राहत देने के लिए दिल्ली सरकार ने सभी निजी स्कूलों को शैक्षणिक वर्ष 2020 से 21 में वसूली गई फीस में 15% की कटौती करने का आदेश दिया। वहीं उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा है कि कोरोना काल में जब सभी अभिभावक आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं, उस दौरान फीस में 15% की कटौती उनके लिए बहुत बड़ी राहत होगी। अयोध्या भूमि खरीद में अनियमितता के बाद श्री राम जन्मभूमि न्यास से जुड़े चंपत राय का नाम एक और भूमि विवाद में घसीटा गया। आरोप लगने के कई दिन बीत जाने के बाद भी अब तक इस मामले पर अपना पक्ष रखने के लिए राय सीधे तौर पर सामने नहीं आए, लेकिन इसे लेकर उनके भाई ने आरोप को बेबुनियाद और झूठा बताते हुए पत्रकार से बातचीत की और कहा कि उनके दो साथियों के खिलाफ पुलिस मुकदमा जरूर दर्ज कराया है। अब ये मामला तूल पकड़ता नजर आ रहा है, क्योंकि दोनों ही पक्ष एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं। लोकसभा चुनाव 2019 में सपा के साथ गठबंधन करने वाली बसपा मुखिया मायावती अब सपा पर लगातार हमलावर हैं। उन्होंने कहा कि विधानसभा चुनाव में सपा का छोटे दलों के साथ चुनाव लड़ना महालाचारी है। बसपा मुखिया मायावती ने शुक्रवार को अपने निशाने पर समाजवादी पार्टी को रखा है। बसपा मुखिया ने कहा कि समाजवादी पार्टी की घोर स्वार्थी, संकीर्ण और खासकर दलित विरोधी सोच और कार्यशैली, कड़वे अनुभवों और इसकी भुक्तभोगी होने के कारण देश की अधिकतर बड़ी और प्रमुख पार्टियां चुनाव में इसके किनारा करने की नजर आ रही हैं और ज्यादातर बेहतर समझती हैं, तो ये सर्वविदित है। आपको बता दें कि इससे पहले मायावती लगातार सपा पर हमलावर हैं, क्योंकि मायावती की पार्टी यानी कि बसपा की पार्टी से लगातार जो विधायक हैं, सांसद हैं, वो टूटते हुए नजर आ रहे हैं और वो सपा में शामिल होते हुए दिखाई देते हुए नजर आएंगे।
फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ।